Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है their hidden feelings towards you. तो किस तरीके की feelings वो रखते हैं जो उन्होंने अभी तक कन्फेस नहीं करी है, या फिर जो है अपने मन में आपके लिए किस तरीके की feelings रखते हैं जो वो कलेक्टिव timeless reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेंगी और कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेंगी, आप उसे एज इट इज़ छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें, जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप जो है कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहला कार्ड आ रहा है स्ट्रेंथ, लियो एनर्जी आई है। काफ़ी ज़्यादा आपको एक स्ट्रेंथफुल पर्सन की तरीके से देखते हैं, पावरफुल पर्सनालिटी के तरीके से देखते हैं। आप किसी को भी जो है ओवरकम कर सकते हो और आपके सामने कोई भी टिक नहीं पाता है। नेक्स्ट आ रहा है द मैजिशियन। इंटेंस जो है वो आपकी तरफ एक अट्रैक्शन को महसूस करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आपने कोई जादू सा कर दिया, जिस तरीके से हमें बचपन में कहानियाँ सुनाई जाती थी, बेशक वो फिक्शनल होती हैं, झूठी कहानियाँ होती हैं कि कोई जो है परी आई है या कोई प्रिंस चार्मिंग आया है, लेकिन हम लोग जो है वो विश्वास कर लेते थे। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है वो आपकी तरफ इसी तरीके से फील करते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि कोई एक मैजिक सा जो है वो आपके पास है और आपकी तरफ वो खींचे चले आते हैं। तो इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और cards. The death, Scorpio energy है। इंटेंस जो है वो आपके लिए फील करते हैं, एक ट्रांसफॉर्मेशन वाली एनर्जी है कि सब कुछ जो है वो चेंज हो चुका है या करना चाहते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो है उन्हें ऐसा लगता है कि चेंज करनी चाहिए, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर। और नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स है। कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। टेम्परेंस, सेजिटेरियस एनर्जी है। एक और देखना चाहती हूँ, द डेविल, केप्रिकॉन की एनर्जी। ये पर्सन बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन जो है या आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। तो हिडन feelings में यही चीज़ है कि आपके बारे में लगातार वो सोचते रहते हैं, आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स को, आपके ऊपर नज़र रखना, आपको दूर से देखना पसंद करते हैं। तो काफ़ी लंबे समय से वो आपके ऊपर नज़र रखते हैं, आज से नहीं है, लगभग कुछ सालों से भी हो सकता है। तो हो सकता है आपको ये अंदाज़ा हो कि कौन इंसान जो है वो आपके को जो है वो इस तरीके से देखते हैं या स्टॉक करते हैं। कभी-कभी ऐसा भी लगता होगा आपको कि कोई पेट है या कोई नेचर में जो है, जैसे मान लो आप पार्क में घूमने जा रहे हो, सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, और आप बिल्कुल ज़्यादा जो है वो ध्यान नहीं दे रहे हो कौन आपको देख रहा है कौन आपको नहीं देख रहा है, लेकिन ये इंसान जो है वो आपको देख रहे हैं। आपकी जो है जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है उनके ऊपर इस इंसान का ध्यान है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर आ रही है। उनके मन में डीपर feelings है, क्योंकि यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि वाटर एनर्जी काफ़ी ज़्यादा है और आपके लिए डीपली वो फील करते हैं, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि आपसे वो ऑब्सेस्ड हैं। जिस तरीके से वो आपके बारे में सोचते हैं और इस लेवल तक सोचते हैं कि उन्हें ऑब्सेशन सा लग रहा है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स।
नाइन ऑफ वॉन्ड्स, आपके ऊपर स्टक फील करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है romanticfeelings है इस इंसान के मन में, टू ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, मिस्टीरियसनेस है। अभी तक जो है आपको अपनी romanticfeelings के बारे में इस इंसान ने नहीं बताया है, लेकिन आपके ऊपर स्टक भी फील करते हैं। ये सब उनके ही दिमाग में ही अपने आप से चल रहा है, आपने कुछ नहीं किया है, लेकिन आपकी पावरफुल पर्सनालिटी की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन वो महसूस करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ कप्स। वो ये नहीं चाहते हैं कि आप जो है उन्हें रिजेक्ट कर दो या फिर जो है लव ऑफर करें और आप जो है उन्हें रिजेक्ट कर दो किसी भी कारण से। आर्टिस्टिक पर्सन हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है टावर कार्ड, ये बड़ी अनएक्सपेक्टेड feelings है उनके मन में। नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ सॉर्ड्स, इसको मैं क्लैरिफाई करती हूँ कि इस तरीके की एनर्जी क्यों है। उनके पास जो ये हिडन feelings आपके लिए रख रहे हैं, उनके मन में ये पर्सपेक्टिव है कि उनके साथ जो है धोखाधड़ी पहले हो चुकी है, या ये कह सकते हैं उनका ट्रस्ट जो है वो किसी ने तोड़ा है और इस वजह से जो है वो आपको अपनी feelings नहीं बताते हैं। हम्म, तो ये जो है आपसे बड़े हो सकते हैं, इस वजह से भी ये जो है आपकी तरफ नहीं आना चाहते, क्योंकि या तो ये दो या तीन साल आपसे बड़े हैं, आप लोगों के बीच में एक एज गैप है, या रेप्यूटेशन का अंतर हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप जो है उनसे जो है वो उम्र में छोटे हैं, या फिर जो आपका स्टेटस बहुत बड़ा है और उनका स्टेटस बहुत अच्छा नहीं है, फाइनेंशियल कंडीशन पे हो सकता है, रिलीजन पे हो सकता है, कल्चर पे हो सकता है। तो इस वजह से जो है ये अपनी जो feelings हैं उसको सप्रेस रखते हैं। इस तरीके की एनर्जी आ रही है। कुछ सोसाइटल जो है पर्सपेक्टिव हो सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि आपको काफ़ी वो हाई रिगार्ड में देखते हैं या देखती हैं, जो भी आपका जेंडर हो। नेक्स्ट देख लेते हैं उनकी feelings या कुछ और कहना चाहते हैं वो। Six of coins, the fool, Aquarius energy है। नेक्स्ट आ रहा है wheel of fortune, good luck की तरीके से देखना चाहते हैं। पेज ऑफ कप्स, आपको अप्रोच करना चाहते हैं। टू ऑफ सॉर्ड्स और एट ऑफ सॉर्ड्स। यही चीज़ है कि ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा स्टक फील करते हैं अपने दिमाग में आपको लेकर। वो आपकी तरफ, उनकी इच्छा, दिल की इच्छा ये है कि आपकी तरफ जनरोसिटी दिखाएं, आपकी तरफ वो आगे बढ़ पाएँ, आपको जो है वो रिस्पेक्ट करते हैं, love करते हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पर जो है इन्हों इनमें जो है डिसीजन लेने की अभी फ़िलहाल हिम्मत नहीं है। टू ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आई है। दोनों चीज़ों को अपने आप को बहुत ज़्यादा गार्ड कर रखा है, इस वजह से कर रखा है क्योंकि उनके साथ पास्ट में बहुत सारी चीज़ें ख़राब हुई हैं और जो चीज़ें ख़राब होती हैं तो व्यक्ति को ट्रस्ट इश्यूज आ जाते हैं। तो इस वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं। आपका यहाँ पे कोई लेना देना नहीं है कि आप उनके बारे में कुछ गलत सोचते हो, आप जो है उन्हें कभी अच्छे से ट्रीट नहीं करोगे, आपके दिल दिमाग में ऐसा कुछ है ही नहीं। लेकिन ये इंसान अपने आप से ही जो है ख़याली पुलाव बना रहे हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ रीसेंट एक्शंस उनके। किंग ऑफ वॉन्ड्स, एक्शन तो वो लेंगे, नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है seven of wands, okay, the lovers.
हम्म तो पहले जो है इस इंसान को आपकी ज़िंदगी में आने से मतलब आने तक जो है पहले अपने मन को थामना होगा। जो चंचलता चल रही है कि ये कर दूंगा तो वो हो जाएगा, वो कर दूंगा तो इसने हर्ट कर दिया था, पुराने पर्सन ने मुझे हर्ट किया था तो ये क्यों नहीं हर्ट करेगा, या ये जो है मेरा फ़ायदा ना ले ले, कुछ इस तरीके की चीज़ें हैं। बड़ी ही एक उलझी हुई एनर्जी यहाँ पे आ रही है, लेकिन ये आपकी तरफ एक्शन लेंगे और ये तब हो पाएगा जब वो ये समझ जाएंगे, रियलाइजेशन कर लेंगे कि आपके पास उनकी खुशी है। नाइन ऑफ कप्स है, खुशी का कार्ड है, विश फुलफिलमेंट है। और वो जो सोच रहे हैं सेवन ऑफ वॉन्ड्स या सेवन ऑफ जो सॉर्ट्स आया था कि किसी ने मुझे झूठ बोला है, तो उसको एंड करके आपको लवर्स की तरीके से एक्सेप्ट करना चाहते हैं। आप में जो भी डिफरेंसेस हैं, चाहे वो एज गैप के हों, चाहे वो सोसाइटी की तरफ से हो, कुछ भी हो सकता है, तो उसको जो है ओवरकम करके आपके पास आना चाहते हैं। और विक्ट्री को, सक्सेस जो है, जो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, उसको पब्लिक रिकॉग्निशन से लोगों को बताना चाहते हैं कि आपके पास वो खुशी महसूस करते हैं। जजमेंट का कार्ड आया, रियलाइजेशन है, रीबर्थ की तरीके से आना चाहते हैं। और वो जो टेन ऑफ वॉन्ड्स है उसको जो है वो अपनी ज़िंदगी में पीछे छोड़ देना चाहते हैं। और किंग ऑफ सॉर्ड्स है, जैसे मैंने कहा कि लीब्रा एनर्जी है, बहुत ज़्यादा एक जो बाउंड्रीज हैं उसको जो है खोल कर आपकी ज़िंदगी में एक सही बाउंड्री क्रिएट करके आपके पास आना चाहते हैं और जस्टिस क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे न्यायपूर्ण जो है वो स्थिति है। चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ लव कार्ड्स, क्योंकि यहाँ पे बहुत हिडन एनर्जी है। जैसे मैंने कहा था कि टॉपिक ही ऐसा है कि हिडन एनर्जी है, हिडन एनर्जी ही रख रहे हैं वो अपने दिमाग में। जब तक वो ओवर थिंकिंग को सोचते सोचते नहीं हटाएंगे तब तक जो है वो आपके पास नहीं आ पाएंगे। तो देख लेते हैं उनकी तरफ से कार्ड। और नेक्स्ट है आपके लिए ये है, तो यहाँ पे दोनों में ही कपल आया है, आपकी तरफ प्रोटेक्टिव वो फील करते हैं। चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। Beware of what you are projecting, for the qualities you admire in one another are qualities you both possess. Equally so, the qualities you don't like are also your own reflection. तो जो क्वालिटीज़ आप में वो पसंद करते हैं या नहीं करते हैं वो उनका परसेप्शन है, उनके दिमाग में ये सब चीज़ें चल रही हैं, आपने कुछ कहा ही नहीं है, आपने कुछ किया ही नहीं है, फिर भी जो है वो इतनी सारी चीज़ें सोच रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है friendship, nurture the bonds of the friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. तो फ्रेंडशिप के तरीके से अगर आपको आपकी ये सिचुएशन लग रही है, हिडन एनर्जीज है, हिडन feelings हैं, अगर आपको भी कभी ऐसा लगता है कि सामने वाले से डर लग रहा है या मेरी जो है एडवांटेज ना ले ले, तो हमेशा जो है आपको फ्रेंडशिप के तरीके से स्टार्ट करना है। चीज़ों को देखो, समझो और परखो, उसके बाद जो है अपने रिलेशनशिप में आओ। अगर आपको कुछ गलत लगता है, आपको वो इंसान सही नहीं लगता, बैक ऑफ कर दो। तो इस वजह से जो है आप अपने आप को प्रोटेक्ट भी रख पाओगे। ये एक एडवाइस है मेरी तरफ से कि आप प्रोटेक्शन भी रख पाओगे और अपनी लाइफ को अच्छी तरीके से लीड भी कर पाओगे। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे कुछ ऑरेकल कार्ड्स मैं देखना चाहती हूँ।
कि क्या है आप लोगों के लिए। career, career पे ध्यान दे रहे हो, गुड लक, गुड लक आ रहा है। और नेक्स्ट आ रहा है कंपैटिबिलिटी। अगर कंपैटिबिलिटी है किसी के साथ और आपको ऐसा लग रहा है कि आप लोग जो है वो अच्छा भविष्य बना सकते हो तो ज़रूर बनाओ। नेक्स्ट आ रहा है हीलिंग, पहले आपको हील होने की ज़रूरत है, इस इंसान को हील होने की ज़रूरत है, मुझे उस इंसान की ही ज़्यादा ऐसी एनर्जी लग रही है। और नेक्स्ट आ रहा है स्पेंड मोर टाइम आउटडोर्स। और एक और देखना चाहती हूँ, डिवाइन मैस्कुलिन। डिवाइन मैस्कुलिन आपको मिल रहा है, फीमेल हैं आप तब भी, और अगर आप मैस्कुलिन हैं तो डिवाइन फेमिनिन जो है वो आपको यहाँ पे मिल रही है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर टॉरस एनर्जी आई है, स्टेबिलिटी मिल रही है, सिक्योरिटी मिल रही है। नेक्स्ट आ रहा है हनी भी आया है, तो हनी भी जो है वो एक हार्ड वर्किंग नेचर को दिखाता है। बहुत ज़्यादा ये पर्सन हार्ड वर्किंग या वर्कोहॉलिक हो सकते हैं, जिस वजह से वो अपने इमोशंस को जो है सप्रेस कर देते हैं। जैसे मैंने कहा एज गैप भी हो सकता है आप लोगों में। नेक्स्ट आ रहा है थर्ड आई चक्रा, अपनी intuition की बात सुनो, जो मन कह रहा है, जो इनर वॉइस कह रही है वो ही सच है। नेक्स्ट आ रहा है जैगुआर आया है, हिडन एनर्जी है, अभी तक आपके सामने नहीं आए हैं। और पॉसिबिलिटी भी ये है कि जब तक वो ये सब ओवर थिंकिंग करना नहीं छोड़ते हैं तब तक जो है आपके पास नहीं आ पाएंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे हमिंग बर्ड आई है, प्रॉस्पेरिटी को, लक को, वेल्थ को दिखाती है। तो इस तरीके से भी आपको सोचने की ज़रूरत है कि आपको अपना काम करना है, उनको अपना काम करना है, लाइफ अपनी बनानी है तो एक्शंस भी आपको ही लेने हैं। तो चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ love messages, sorry love song. तो पहला आ रहा है मेरी दुनिया है, वास्तव मूवी की, देख लेना कौन सा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है मेरी ज़िंदगी में आए हो, अरमान मूवी का। दोनों ही गाने बहुत अल्टीमेट हैं, अच्छे गाने हैं। नेक्स्ट आ रहा है खुदा जाने, के के का है। नेक्स्ट आ रहा है सुरीली अखियों वाले, वीर मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है तू ही मेरी दोस्त है, युवराज मूवी का है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए बाखुदा तुम ही हो, आतिफ असलम का। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, feelings जो है वो आपके लिए रखते हैं। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.